और सनी देवल आखिरकार गुर्दासपूर संसद्यक शेत्र के दोरे पर पहुंचे और इस मौके पर उन्होंने अपने हलके के विकास कारियों का जायजा लिया लोगों को ये भरोसा दिलाया कि जनहित के काम जोर शोर से जारी रहेंगे और वहीं विकास के काम में टांग अड़ाने वालों को भी सनी पाजी ने अपने अंदाज में चेतावनिंदी दाली ये अंदास फिल्मी सनी देवल का नहीं बलकि गुर्दासपूर से सांसद बने सनी देवल का है जनाब पठान कोट के दुनेरा में जनसभा को संबोधित करने पहुचे थे जहां सनी देवल ने विकास के काम में टांग अड़ाने वालों को अपने ही अंदाज में आगाह कर दिया सनी देवल ने कहा कि वो काम करने में विश्वास रखते हैं इसलिए इधर उधर की बातों पर ध्यान नहीं देते सनी देवल का दावा है कि पार्टी से उपर उठकर विकास के काम करा रहे हैं उन्होंने आगामी विधान सभाद चुनाव में क्षेतर से बीजेपी को जिताने की अपील भी की कि इंजा कसी एते जितांगे भी तब दुछी पार्टी नो तामनी करांगे अपा काम करांगे सांसत सनी देओल ने पठान कोट कैंट रेल्वे स्टेशन के नवीनी करण के काम का जाइजा लिया इस वरान सांसत ने ने नेरो गेज रेल्वे एलिवेटेट ट्रैक प्राजेक्ट की मन्जूरी के बारे में भी जानकारी ली साथ ही बीते दिनों लगे लापता होने के पोस्टर्स पर भी अपनी प्रतिक्रिया दी अपने तीन दिवसीय दोरे के पहले दिन सनी देओल ने छातरों को निराश नहीं किया उन्होंने चातरों और शिक्षकों के साथ तस्वीरे भी खिचवाई तो दुनेरा में अपने जाने माने अंदाज में जनसभा का समापन भी किया दरसल सनी देओल पर गुर्दासपुर से सांसत का चनाव जीतने के बाद नदारद रहने के आरोप लग रहे थे पठान कोट रेलवे स्टेशन पर उनके पोस्टर भी लगवा दिये गए थे अब हलके के दौरे के दर्मियान सनी देओल आलोचिकों को जवाब देने की कोशिश कर रहे हैं पठान कोट से अजय महाजन जी मीडिया